नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। सो I am sure आपने सुना होगा कि India ने Russia से S-400 का Air Defense System already procure करवा लिया है। इनफैक्ट हमने उसकी डिप्लॉयमेंट को भी शुरू कर दिया है। नाउ इसके बाद बातचीत ये चल रही है कि India एक और powerful air defence system Russia से प्रोक्योर करने वाला है, जिसका नाम है igla s missile या फिर igla S air defence system. आप यहां पे देख सकते हैं, next big deal could be for the Igla S man portable air defence system. ये Russia के एक बहुत ही हाई रैंकिंग ऑफिशियल जिनका नाम है दिमित्री शुगेव, उनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है। बात करेंगे कि ये वाला जो आपका igla s missile है किस तरीके से काम करता है and why India is basically procuring this. In fact आपको बताना चाहूंगा कि ये वाला जो हमने कॉन्ट्रैक्ट था ये आज से लगभग 11 साल पहले फ्लोट करवाया था, बट ये कॉन्ट्रैक्ट किसी कंट्रोवर्सी में फंस चुका था। उस कंट्रोवर्सी की चर्चा भी मैं आपके साथ करने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं इस पर्टिकुलर हैंडल के माध्यम से on the Unacademy app as well. Right, so as you can see over here, Russia के प्रेसिडेंट और India के प्राइम मिनिस्टर पुतिन और मोदी, इन्होंने हाल ही में दिसंबर 6 को एक हाई लेवल की समिट मीटिंग करी थी, जिसमें कि दोनों देशों ने कुल मिला के लगभग 28 से भी ज्यादा अग्रीमेंट्स या फिर एमओयूज को साइन किया था, जिसमें हमारे जो दो सबसे बड़े अग्रीमेंट्स साइन हुए थे वो एक था A K two zero three assault rifles को लेकर, इसको लेकर हमने सेपरेट वीडियो बना दी है, और दूसरा जो S-400 का Air Defense System था इसकी डिलीवरी भी होनी शुरू हो चुकी थी, इसको लेकर भी हम लोग एक सेपरेट वीडियो बना चुके हैं। नाउ जो नेक्स्ट चीज सामने आई है, आप देख सकते हैं Russian Federal Service for Military Technical Cooperation के जो चीफ हैं मिस्टर दिमित्री शुगेव, इन्होंने कहा है the next big deal between Moscow and New Delhi could be the Igla S man portable air missile. ये वाला स्टेटमेंट इनके द्वारा दिया गया है। नाउ आपको थोड़ा सा बैक स्टोरी बता दूं, इसका जो India ने रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल था ये आज से 11 साल पहले अक्टूबर 2010 में रखा था कि हम लोग 5000 मिसाइल्स को प्रोक्योर करना चाहते हैं, 258 सिंगल लॉन्चर्स को और 258 मल्टी लॉन्चर्स को प्रोक्योर करना चाहते हैं, जिनकी टोटल वैल्यू लगभग 6400 करोड़ की होने वाली है। नाउ इसमें जब India ने इतना बड़ा ऑर्डर यहां पे रिलीज किया तो ऑब्वियस सी बात है कि दुनिया के बड़े-बड़े players they wanted a part of it and therefore कई सारे लोगों ने यहां पे अप्लाई करना शुरू कर दिया। जो बड़े-बड़े कंटेंडर्स थे आप देख सकते हैं, नंबर 1 था Russia जिसका जो काफी बड़ी Defence फर्म है रोसोबोरॉन एक्सपोर्ट, उसके बाद फ्रांस जिसकी एक और बहुत बड़ी फर्म है एमबीडीए के नाम से, और उसके बाद स्वीडन जिसकी बहुत बड़ी फर्म है साब के नाम से। ये तीनों बड़े-बड़े कंटेंडर्स यहां पे सामने आए थे। लेकिन बहुत ही जल्दी और बहुत ही कम टाइम में क्या हुआ कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा Russia का जो igla s था इसको विनर डिक्लेयर कर दिया गया था। जब ये चीज सामने आई तो ऑब्वियस सी बात थी कि फ्रांस और स्वीडन की जो बड़ी-बड़ी कंपनीज थी इन्होंने कहा कि हमें यहां पर फेयर मौका नहीं दिया गया है। Following the victory of Igla S, Saab and MBDA officially registered the complaints ये कहते हुए कि trials were set in such a way कि रशियंस को यहां पर एज मिल रही थी। Now because of this controversy पूरा का पूरा जो आपका प्रोक्योरमेंट था वो एक बार के लिए रुक गया था, लेकिन अब ऐसा कहा जा रहा है द igla s डील वापस ट्रैक पे आ चुकी है। आप देख सकते हैं एक रशियन ऑफिशियल ही हैं जिन्होंने कहा है the contract could be signed by January, और इनफैक्ट इसकी रिपोर्टिंग द हिंदू के द्वारा भी करी गई है। बिकॉज द हिंदू ने रिपोर्टिंग करी है तो वी कैन ऑल्सो अग्री कि जी हाँ, ये रिपोर्टिंग डेफिनेटली एक ट्रू रिपोर्टिंग है। आप देख सकते हैं one of the important contracts that we expect to sign soon is for the supply and the license productions of Igla S man portable air defense missile systems in India. इसका मतलब ये है कि we will be transferring the production license and supply the necessary components to the Indian side. ये वाला स्टेटमेंट दिया गया है अगेन दिमित्री शुगेव के ही द्वारा। नाउ बात कर लेते हैं कि igla s क्या चीज है। S400 आपने देखा होगा, S400 में मल्टीपल कंपोनेंट्स आते हैं। एक उसमें पहले आपका रेडार कंपोनेंट आता है, उसके बाद आपका कमांड कंपोनेंट, उसके बाद आपका फायरिंग कंपोनेंट आता है। लेकिन जो igla s का Air Defense System है ये बेसिकली मैन पैड्स कैटेगरी में फॉल करता है। मैन पैड्स का मतलब क्या होता है? Man portable air defence system. तो ये igla s जो है it is a man portable air defence missile system, और इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि ये लो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट को काउंटर करने में सक्षम है और ये एक तरीके से लास्ट लाइन ऑफ Defence बन जाता है। यानी कि मान लीजिए आपके जो बड़े-बड़े जो भी वेपन्स आपने डिप्लॉय किए थे अपने Defence के लिए वो सारे के सारे खत्म हो चुके हैं। उसके बाद man portable air defence system आपके पास होते हैं जो कि लास्ट लाइन ऑफ Defence की तरह काम करते हैं, क्योंकि आज के टाइम पे हर एक फोर्स के पास multi layered air defence system होने जरूरी हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैन पैड्स काम करता है। ये आपका इंसान है जिसने कि अपने कंधे के ऊपर इस पर्टिकुलर लॉन्चर को रखा हुआ है और ये लॉन्चर काफी ज्यादा जो है भारी नहीं होता क्योंकि इसके अंदर आप एक मिसाइल को डाल रहे हैं। इसका फायदा बेसिकली ये है कि मान लीजिए कि आपका Air Defense System जो मेन था, जो कि, अ, ट्रक से लॉन्च कर रहा था या फिर जो कि एरोप्लेन से लॉन्च कर रहा था, वो खत्म हो चुका है, तो उसके बाद ये वाला लॉन्चर आपका इस्तेमाल किया जा सकता है। आप देख सकते हैं MANPADS are surface to air missiles which are light weight enough to be operated by a single person. The system consist of a missile inside a disposable tube, a grip stock and a battery to charge the missile as well. आप ये भी देख सकते हैं कि जो igla s का मिसाइल Defence System है ये कोई छोटा मोटा सिस्टम नहीं है। It can engage all types of visually observable aircraft, फिर भले कोई हेलीकॉप्टर हो, फिर भले कोई लड़ाकू विमान हो, और ये एयर टारगेट्स को आइडेंटिफाई करने में भी सक्षम है, क्रूज मिसाइल्स को, यूएवीज को, both head on and receding at any time of day, फिर भले वो दिन का टाइम भले रात का टाइम हो, ये यहाँ पे हर तरह के एयर टारगेट को न्यूट्रलाइज करने में सक्षम बनाया गया है। इनफैक्ट ये भी कहा जा रहा है कि Igla S missiles they assure 24/7 close air protection of military installation and civilian assets from the attacks by tactical aircraft. It can neutralise combat helicopters वगैरह वगैरह, हर तरह की चीज को कॉम्बैट करने के लिए सक्षम इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट को बनाया गया है। सो ये वाला जो आपका प्रोक्योरमेंट है, हम यही उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द ये कंट्रोवर्सीज खत्म करी जाए और जो चीज रशियन ऑफिशियल्स यहाँ पे कह रहे हैं हम यही उम्मीद करें कि इंडियन ऑफिशियल्स भी इसको बहुत जल्द कंफर्म कर दें, सो दैट इसकी प्रोक्योरमेंट भी इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के हर तरह के जो हमारे ट्रूप्स हैं वो लोग इसको प्रोक्योर कर सकें। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग अपनी UPSC की तैयारी को Unacademy से करना चाहते हैं तो ये वाले प्राइस में आपको ये वाला पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। इसमें भी आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इसमें आपको ANIUPSC कोड इस्तेमाल करने में ये सारे के सारे फायदे भी मिलने वाले हैं। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन एंड बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये लेटेस्ट प्राइसेस हैं जो कि आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, तो जल्दी कीजिए और इस सब्सक्रिप्शन को परचेज कर लीजिए। साथ ही में ये लेटेस्ट बैचेस हैं जो कि आपके लिए अवेलेबल करवाए जाएंगे। ट्वेंटी दिसंबर को शुरू होने वाले हैं। बाईस और तेईस के विद्यार्थियों के लिए अलग रूप से बैचेस को शुरू करवाया जाएगा। इसके साथ में इस रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है कॉम्बैट में, जिसमें you have to use the referral code ANIUPSC so that आपको स्कॉलरशिप मिल सके। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.